उद्दर ठाकरे, तुमने मुझे कल अपने भाशन में गाली दी, नमक हराम कहा, इससे पहले भी सोनिया सेना के कई लोगों ने मुझे गंदी गालियां दी है, धमकाया है मेरा जबडा तोड़ना या ओपनी मुझे मार देना या हराम खोर कहा ने इस तरह के कई अभधर गालि से पहले भी मुझे सोनिया सेना ने दी है, लेकिन आपने ही देखेंगे को जो भी नारिश शक्ति करण के जो ठेकेदार है उन्होंने कुछ नहीं कहा, उसी भाशन में आपने जो हिमाल्याज है, हिमाचल है, जो कि मापार्वती की जनम भूमिया है, उन्हें हिमाचल पूतर मिनिस्टर होके, आपने पूरी स्टेट को नीचे गिरा है, क्योंकि आप सिर्फ एक लड़की से नाराज है, और वो लड़की आपके बेटे की उमर की है, चीफ मिनिस्टर आप मुझसे बहुत नाराज हुए थे, जब मुझे थमकाने के बाद मुंबई में मैंने वहां की तुलना क्योंकि वहां पर आजाद कश्मीर के नारे लगे थे, और आपकी सोनिया सेना ने उसे डिफेंड किया था, इसलिए मैंने कहा था, उसकी तुलना प्योके से की, तो बहुत जादा समविधान के जो बचाने वाले है, वो उचल के आये थे, लेकिन कल आपने उसी भा पाकिस्तान से की, अब वो समविधान वाले नहीं आएंगे, क्योंकि उनके मूँ में कोई पैसा नहीं ठूस रहा है, मैं बात कहना चाहती हूं कि जितने भी देशवक्त लोग है, उनका एक रवहिया मैंने देखा है, कि आप कोई सहायता नहीं करता है, वो ये कहते हैं कि अ आपके मूँ में पैसे ठूसे जाते हैं, तो ये जो समविधान को बचाने वाले हैं, कर एक वरकिंग चीफ मिनिस्टर ने एक लड़की को सरयाम गाली दी, वो कुछ नहीं खहेंगे, चीफ मिनिस्टर, what I want to tell you is, कि सत्ताएं आती जाती हैं, आप सिर्फ एक गावर्मेंट स करते हैं, वो आपसे खुश नहीं है, सत्ताएं आती जाती है, लेकिन जो इंसान एक बार सम्मान को देता है, चीफ मिनिस्टर, वो उसे नहीं पा सकता है, जहिंत!